दिल्ली चुनाव की एग्जित पोल में कॉंग्रेस को एक भी सीट मिलती नहीं दिख रही है और इस बीच दिल्ली कॉंग्रेस प्रभारी पीसी चाको ने आम आदमी पार्टी से गटबंधन पर जवाब दिया है जिसके बाद राजनितिक गलियारों में हलचल मच गई दरसल कॉंग्रेस नेता और दिल्ली में पार्टी प्रभारी पीसी चाको ने कहा है कि नतीजे आने के बाद ही आम आदमी पार्टी को समर्थन देने पर कोई विचार किया जा सकता है चाको ने ये भी दावा किया है कि कॉंग्रेस इस चुनाव में अच्छा प्रदशन करने जा रही है हाला कि कॉंग्रेस को एक्जिट पोल में एक थी सीट मिलती नज़र नहीं आ रही PC चाको का कहना है जो भी एक्जिट पोल आए हैं वो सही नहीं है एक्जिट पोल की भविश्यवानी के उलट कॉंग्रेस का दिल्ली में बहतर प्रदशत देखने को मिलेगा पता दें 11 फरवरी को वोटिंग की काउंटिंग होगी जिसके बाद साफ हो जाएगा कि दिल्ली में किस पार्टी की सरकार बन रही है फिलहाल जादतर सभी मेडिया सोर्सेज में आमाद्मी पार्टी को खासी सीटे मिलती नजर आ रही है